नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो चलिए देख लेते हैं अभी क्या नया न्यूज़ आ रहा है एग्जामिनेशन को लेके। You already know that कि सेवन सिक्सटी सेवन का जो BPSC Pre prelims का एग्जामिनेशन था 8 मई को, वो कैंसिल हो गया है, एग्जामिनेशन को रद्द कर दिया गया है because paper was leaked, है ना। तो अभी नया सबको, सबके मन में यही चल रहा होगा कि एग्जामिनेशन कब है कब है। तो ये तो हम लोग खुद ही जान रहे हैं कि बिहार में अब जैसे एक बार मानसून स्टार्ट हो जाएगा तो बिहार, नॉर्थ बिहार फ्लडेड रहेगा। और अभी हम लोग देख रहे थे कि एग्जामिनेशन जो हुआ 1083 सेंटर्स पे एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाई गई थी। तो it needs ample space कि एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाने के लिए बहुत ज़्यादा ही स्कूल्स की ज़रूरत पड़ेगी या सेंटर्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर एक बार फ्लड आ जा रहा है तो फिर उसके बाद ही एग्जामिनेशन होगा। तो देखिए न्यूज़पेपर में भी क्या आया हुआ है इसके ऊपर, एग्जामिनेशन के डेट को ले लेके क्या न्यूज़ है, तो इसको देख लेते हैं जल्दी से। रद्द पीटी पीटी मानसून के पहले होने की संभावना। तो ये ऐसे आ रहा है न्यूज़ में, ये न्यूज़पेपर है, ठीक है, ये किसी का स्टेटमेंट नहीं है, बट ये न्यूज़पेपर में आ रहा है। रद्द सिक्सटी सेवेंथ सड़सठवीं BPSC prelims की जो पीटी थी वही फुल प्रूफ तैयारी करने के बाद ही फिर से ली जाएगी। अब यहाँ पे ये वर्ड आ रहा है कि फुल प्रूफ तैयारी करने के बाद फिर से ली जाएगी। कल ये भी है कि कल सीएम ने भी बोला था कि सॉलिड पेपर तैयार कीजिए ताकि लीक नहीं हो। तो ये सब नया नया स्टेटमेंट आ रहा है कि हाँ एग्जामिनेशन को अच्छे से कंडक्ट करवाना है। बच्चे लोग काफ़ी परेशान होते हैं एग्जामिनेशन में, सेंटर कहीं रहता है, कहाँ कहाँ से आके सब लोग दे रहा है, तो जो भी है। उसके बाद क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि 15 मई के बाद आयोग के अध्यक्ष आर के महाजन की अध्यक्षता में बैठक होगी। तो अभी पंद्रह को एक और एग्जामिनेशन होने वाला है, C D P O B P S C का ही C D P O examination होने वाला है संडे के दिन ही। तो इसके बाद फिर से अब मीटिंग ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा और जिसके अध्यक्ष मतलब यही जो हमारे बीपीएससी के अभी चेयरमैन हैं आर के महाजन, उनकी अध्यक्षता में ही बैठक होगी और फिर एग्जामिनेशन कैसे कंडक्ट कराना है, कैसे क्या तैयारी करनी है, ये सब ये लोग डिस्कस भी करेंगे। पेपर लीक पर ईओयू की जांच रिपोर्ट आने के बाद परीक्षा तिथि तय होगी। तो अभी परीक्षा तिथि का कुछ भी बोलना, कुछ भी बोला जाना मुश्किल है, मतलब कोई डेट नहीं बोला जा सकता है जब तक इस पे इसका रिपोर्ट ही नहीं आ जाता है तब तक कुछ भी नहीं बोलेगा, कोई भी नहीं बोल सकता। और क्या है फिर, बिहार में बाढ़ बड़ी समस्या है, ऐसे में माना जा रहा है कि बरसात के पहले ही परीक्षा ली जाएगी। तो ऐसा माना जा रहा है, ये कुछ भी श्योरिटी नहीं है कि ये हो जाएगा। ये बिहार में बाढ़ की समस्या है तो हो सकता है बिहार में बाढ़ की समस्या है और उसके बाद एग्जामिनेशन हो, क्योंकि ऐसे भी एग्जामिनेशन कब होने वाला था, दिसंबर में होने वाला था, फिर जनवरी, फिर मार्च, ऐसे अप्रैल, फिर मई, मई में जब एग्जामिनेशन हो रहा है तो वो रद्द हो जा रहा है, कैंसिल हो जा रहा है। और एक चीज़ तो हमेशा ही रहता है कि मतलब हमेशा नहीं रहता, बट बीपीएससी का मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ऐसा दिखाएगा कि एग्जामिनेशन डिले हो रहा है और वहाँ पे अपरिहार्य कारण लिखा रहेगा। तो ऐसा सब होते रहता है, कुछ ना कुछ परेशानी आ ही जाती है एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने में, क्योंकि ऐसा नहीं है कि छोटा सा एग्जामिनेशन है, सिक्स लाख एस्पिरेंट अप्लाई किए हुए हैं, तो इसको कंडक्ट कराना एकदम इतना भी इजी गेम है नहीं। तो अच्छे से इसको कंडक्ट कराने के लिए अच्छा टाइम लगेगा। तो आ, मेरी यही स्टूडेंट लोगों से गुजारिश की है कि आप लोगों का तो बहुत अच्छे से प्रिपरेशन हो ही गया था, बहुत लोगों का इस मतलब मैसेज आ ही रहा था कि बहुत अच्छा मार्क्स आ रहा है मैम। तो ये जो तैयारी चल रही है ना आप लोगों की, इसको कंटिन्यू करिए। ये नहीं कि आप बैठ जाइए कि अब बाढ़ के बाद ही हम भी लोग भी तैयारी करने बैठेंगे फिर से वापस रिवाइज, नहीं, इतना तैयारी हो गया है, बस अब डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स ये सब देखते रहिए और होपफुली वो ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो फ़िलहाल के लिए तो अभी यही पता चल रहा है कि एग्ज़ामिनेशन अभी नहीं होने वाला है। जो भी रिपोर्ट आएगा, जो बैठक होगी उसमें जो डिसीज़न आएगा या रिपोर्ट की जाए करवाई जाएगी तो उसके बाद ही तय होगा। और ये सब चीज़ें हैं, तो आप लोग बस तैयारी पे जुड़े रहिए, तैयारी करते रहिए। जब एग्ज़ामिनेशन होगा तो देना ही और निकाल लेना है, उस तरीके से लगे रहिए, ठीक है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.